चलेगा। तो प्रश्न पढ़ लिया मैंने, अब इनके आगे की बात करते हैं। आंसर हम लोग क्या क्या करें, ये तीन तीन नंबर वाले हैं, यहाँ से शुरू करते हैं हम लोग। तो ज्यादा ही सुनते हैं क्या कहता है पहला प्रश्न। पहला प्रश्न कह रहा है कि अलंकार संप्रदाय के जनक कौन है?
भारत मुनि बाबा।
तो हम बताएंगे आचार्य भामह, और आचार्य भामह का एक सिद्धांत भी लिख देंगे जो इन्होंने विचार प्रस्तुत किया था। तो वैसे तो ये कि अपने को वन वर्ड में आंसर करना है तो आचार्य भामह अपना काफी हो जाएगा, लेकिन यदि हमने ये लिख दिया कि शब्दार्थ, शब्दार्थ संहिता अलंकार, शब्दार्थ संहिता, संहिता नहीं है, शब्दार्थ मतलब शब्द प्लस अर्थ, शब्दार्थ संहिता अलंकार, शब्द और अर्थ दोनों को मिला करके या जिनसे काव्य में सौंदर्य आए उसे क्या कहते हैं? अलंकार कहते हैं। ऐसी परिभाषा या मत दिया था आचार्य भामह ने। यदि आपने इतना भी लिखा है तो भी ठीक है, कोई समस्या नहीं है। देख सुदामा की दीन दशा करुणा करके करुणानिधि रोए। अब कौन सा अलंकार ये पूछ रहा है, तो ये तो एक नजर में बता देंगे कि ज-, इसमें ये देखना ध्यान से कौन से व्यंजन वर्ण की आवृत्ति हो रही है। देखो अलंकार पहचानने के क्या नियम हो सकते हैं। सबसे पहले हम जब अलंकार पढ़ रहे होते हैं तो आप लोगों को भी ये पता है कि हम लोग अलंकार की शुरुआत कौन से अलंकार से करते हैं। तो हम बताएंगे कि दो अलंकार के भेद होते हैं सामान्यतः, है ना, शब्दा और अर्था। तो हम सबसे पहले यदि हमें खोजना भी है ना, ढूंढना भी है, तो हम शब्दा के नियम लगा के देखेंगे, फिर बाद में अर्थालंकार के लगा के देखते हैं। शब्दालंकार में सबसे पहले क्या पढ़ते हैं कि अनुप्रास पढ़ते हैं। तो हम इसी सिस्टमेटिक तरीके से चलेंगे कि अनुप्रास के नियम लगा के देख लो। अनुप्रास में भी यदि उपभेद पूछ रहा है कि पांच इसके उपभेद होते हैं, उपभेद में पूछ रहा है तो उनके नियम लगा के देखो, लेकिन उसने सिंपल पूछा है कौन सा अलंकार है, तो आपने देखा कि इसमें एक व्यंजन वर्ण की बार बार आवृत्ति हो रही है, तो हम उस हिसाब से कौन सा अलंकार बना देंगे, इसको अनुप्रास अलंकार बता देंगे। ठीक है, सरल सा प्रश्न था। अगला देखो, <clears throat> श्लेष अलंकार में, इसमें अनुप्रास में आप देखेंगे तो आप इसमें बता सकते हैं कि दा व्यंजन वर्ण की छह का अनुप्रास ही बनेगा और तो कुछ है नहीं, या आप कह सकते हैं श्रुत्यानुप्रास भी नहीं बनेगा, छह का ही बन पाएगा।
तो छेका में क्या होता है? दो
दो, दो, दो बार रिपीट, कम से कम दो बार,
तो करुणा वाले में तो तीन बार है, करुणा कर
नहीं तो वो अलग अलग पैरा बन जाए, जैसे ये अलग बन गया, उसमें एक, एक छोटे पैरा में ही बात बनेगी, उसके बाद फिर, फिर बदलेगा, क्योंकि वो एक एक लाइन में मतलब उसका अर्थ बदलता है। <clears throat> अगली बात देखो, श्लेष। हम लोग जानते हैं कि श्लेष शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या होता है, तो चिपका हुआ या चिपकना, ठीक है, ऐसा इसका अर्थ निकलेगा। तो सिंपल पूछ रहा है भेद कितने, तो हमने बता दिए कि श्लेष अलंकार के कितने भेद होते हैं, दो भेद होते हैं। ठीक है, एक बताया अभग श्लेष और दूसरा है सभग श्लेष। अब जरा समझ, इसको जो मैंने लिखा है वो तीन नंबर के हिसाब से भी इसको यहाँ पे ले लिया है। हमें मात्र इसके दो नाम बताने थे, अलंकार के दो भेद होते हैं, आपने ऐसे करके दो नाम लिख दिए, अपना आंसर यहाँ पे दो नंबर में कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन उदाहरण इसलिए लिख दिए कि आपको ये याद बने रहेंगे। ठीक है, लाटानुप्रास में आपने एक उदाहरण लिख दिया होगा या परिभाषा लिख दी होगी, तो एक बात समझना, जैसे आप वैसे पढ़े तो होंगे कि लाटा शब्द का या लाट शब्द का जो शाब्दिक अर्थ होता है वो गुजरात होता है। यदि हम ऐसा भी लिखेंगे तो ज्यादा प्रभावशाली रहेगा। कभी तीन नंबर में पूछता है तो आप लिखेंगे लाट या लाटा शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या होता है, गुजरात। कभी लिखना हो तो आप लिख सकते हैं कि गुजरात के लोगों का प्रिय अलंकार कौन सा होता है, तो हम बता देंगे वो कौन सा होगा, लाटानुप्रास अलंकार। ठीक है, तो देखेंगे जहां किसी वाक्य या वाक्य खंड की आवृत्ति होती हो लेकिन उनके अर्थ कैसे होंगे, अलग-अलग होंगे। तो जब उनके अर्थ अलग-अलग होते हैं तब वहां पे अलंकार कौन सा बनता है, लाटानुप्रास। लाटानुप्रास का एक विपरीत अलंकार होता है, कौन सा होता है, लाटानुप्रास का एक विपरीत अलंकार होता है, उसका नाम है यमक। अब जरा समझना इन दोनों में क्या विशेषता रहेगी। ये दोनों शब्द बिल्कुल एक जैसे लिखे होंगे, बिल्कुल एक जैसे लिखे होंगे, कोई इनमें विशेष अंतर नहीं होगा। ये शब्द लिखा है और ये भी शब्द लिखा है, लेकिन अब समस्या क्या होगी लाटानुप्रास में और आपके यमक में, उनको अंतर समझ लेंगे। यहां पे दोनों का एक ही अर्थ निकलेगा, क्या बताएं, एक ही अर्थ निकलता है ना, तो इसमें एक ही अर्थ निकलेगा और यहाँ पे इनका अर्थ अलग होगा और इनका अर्थ अलग होगा, तो हमारा अलंकार बन जाता है यहाँ पे कौन सा, यमक अलंकार। यदि हम इसी बात को थोड़ा और समझ लें, जैसे कल हम एक उदाहरण लिख रहे थे शायद कि तेरी बरछी ने, हाँ तेरी बरछी ने, तो बरछी, तेरी बरछी ने बर छीने हैं खलन के। अब जरा देखेंगे यहाँ पे कुछ ऐसा हमको लगेगा ये एक जैसे लिखे हैं, यदि हम इसको थोड़ा सा ये भी कर देना वाह ही बना देते हैं तो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। बरछी तो एक हथियार का नाम है, हम जानते हैं, ठीक है, और बर, बर पर्याय है पुत्र का, बेटे का। खलन के, खलन पर्याय किसका होता है, शत्रु का, दुश्मन का। तो तेरी बरछी ने, तो यहाँ पे इसका अपने आप में एक अलग अर्थ निकलेगा और इनका अपने आप में एक अलग अर्थ निकलेगा, ठीक है। तो ऐसी परिस्थिति में आप बताएंगे वहां पे अलंकार कौन सा बन जाता है, यमक। और जब एक ही अर्थ, दोनों शब्दों का एक ही अर्थ होता है तो वहां पे बनता है लाटानुप्रास। ऐसे ही समझ सकते हैं आप श्लेष, कैसे समझ सकते हैं, एक ही शब्द लिखा है। ऐसे समझ सकते हैं श्लेष, जब एक शब्द के कई अर्थ निकलते हैं तो वहां पे अलंकार बन जाता है अपना श्लेष। तो तीनों बात एक बार में समझ में आ गई। लाटा में दोनों शब्द एक जैसे होंगे लेकिन दोनों के अर्थ अलग अलग होते हैं। यमक में दोनों शब्द एक जैसे होंगे, लाटा में एक ही अर्थ निकलेगा और यमक में दोनों अर्थ अपने आप में अलग अलग होते हैं। श्लेष में क्या होता है, एक शब्द के कई अर्थ निकलते हैं, वहां श्लेष अलंकार बन जाता है, ठीक है। उदाहरण समझते हैं, जो जन है परतंत्र नहीं, मतलब जो व्यक्ति किसी पर डिपेंड नहीं है, परतंत्र जानते ही हैं, किसी पे आश्रित होना, वह सुख पाता है। जब हम किसी पे डिपेंड ही नहीं है, लोग बाग जैसे मान लो कि अपने समाज या सोसाइटी में बंधे हुए बंधे हुए होते हैं, उनके ऊपर कई जिम्मेदारियां होती हैं कि समाज क्या कहेगा, नहीं घर वाले हमेशा बोलते बेटा ऐसा काम करना कि चार लोग कभी कुछ कह ना पाए। उन चार लोगों के चक्कर में बेचारा आदमी अपना पूरा जीवन बर्बाद कर लेता है।
ठीक है, क्योंकि हम क्या है, समाज या सोसाइटी को देख करके चल रहे हैं, वो लोग जिनको समाज से कोई लेना देना नहीं है वो कुछ भी कर सकते हैं, फ्री हैं। ठीक है, तो यहाँ पे ये लिखा है जो जन परतंत्र नहीं वह सुख पाता। अंतर समझना, जो जन है परतंत्र, अब कॉमा लगा है, ये कॉमा का बड़ा अंतर, अंतर है। जो जन है परतंत्र नहीं वह सुख पाता। तो इसको आप इस तरह से भी समझ सकते हैं, जैसे कि आपने विराम चिन्ह में पढ़ा होगा, उसे रोको मत जाने दो, उसे रोको मत जाने दो। ठीक है, यदि यहां पे कॉमा लगा दें, उसे रोको मत जाने दो, और एक ऐसा ही सेंटेंस फिर लिखते हैं, उसे रोको मत और यहां पे लगा दो कॉमा जाने दो। तो अब पढ़ने से समझ में आ जाएगा कि साहब दोनों का अपने आप में अलग-अलग अर्थ है, है ना। इसमें क्या कह रहा है, उसे रोको, रुकने के लिए कह रहा है, जाने मत दो, मत जाने दो। तो इसमें यह कह रहा है कि भाई साहब रुक जाओ, कल चले जाना, इतनी जल्दी क्या है, है ना। इसमें क्या कह रहा है, उसे रोको मत, जान दो, खाली करो, भीड़ कम होने दो थोड़ी सी, है ना। तो अब दोनों का अपने आप में अर्थ अलग अलग है, तो हम बता सकते हैं ये बिल्कुल वही स्थिति है कौन से अलंकार की, तो हम बता सकते हैं लाटानुप्रास जैसी बन रही है कि नहीं बन रही है। बस लिखने का अर्थ और पढ़ने का अर्थ बदलेगा, ये सब डिपेंड करता है लिखने दिखने में, सारी चीजें एक जैसी हैं, वही बात यहाँ पे लिखी हुई है अपनी, ठीक है, कोमा का अंतर है। तो ये आपने लाटानुप्रास में एक छोटा सा उदाहरण आपने लिख दिया। अगला देखो, आगे की बात करेंगे, मुहावरों को परिभाषित करो। कल आप लोग लोकोक्ति को परिभाषित कर रहे थे, आज मुहावरों को करना है। तो मुहावरा अपने आप में क्या है, सबसे पहले ही बात जो ये लिखना अनिवार्य है कि मुहावरा हिंदी भाषा का शब्द ही, शब्द ही नहीं है, मुहावरा अरबी भाषा का शब्द, ये जरूर लिखेंगे, जरूर लिखेंगे, क्योंकि हम हिंदी में जरूर पढ़ रहे हैं, लेकिन ये भाषा किसकी है। अच्छा, अब एक और बात बताओ कि जो हमारा हिंदी शब्द है, जो हमारा हिंदी शब्द है वो भी किस भाषा का है? ये बेचारा खुद हिंदी हिंदी का नहीं है, अकेली हिंदी नहीं, आप तमाम भाषाएं देखें, जैसे इंग्लिश की बात करें, कोई सी भी भाषा देखेंगे वो मूलतः उस भाषा का शब्द होगा ही नहीं, वो किसी दूसरी भाषा का ही होगा। तो वैसे हम हिंदी को याद रखें तो मुहावरा आपकी अरबी भाषा का शब्द है, ठीक है। मुहावरा पूर्ण वाक्य नहीं होता, तो पूर्ण वाक्य अपने आप में कौन होता है? लोकोक्ति होती है। कल आपने लिखा था लोकोक्ति अपने आप में पूर्ण वाक्य नहीं होता, ये वाक्यांश होते हैं। ये क्या होते हैं? वाक्यांश होते हैं। इनका प्रयोग लाक्षणिक अर्थ देने में किया जाता है, मतलब ये कहीं ना कहीं लक्षण से भी पहचान सकते हैं कि गधे हो क्या तुम, अब गधे तो नहीं है लेकिन हरकतें ऐसी हैं तो अपन कह सकते हैं, ठीक है। तो ये आपने अपने हिसाब से जो पॉइंट लिखे हैं वो भी अप, अपन देख लेंगे तो पता चल जाएगा क्या है, नहीं तो आप इस प्रकार के तीन पॉइंट इसमें लिख सकते हैं, अपना आंसर बन जाएगा। बहुत बढ़िया वन वर्ड है कि सर्वप्रथम किसी मत को चलाने वाला, ये आपका गलत नहीं निकला होगा, प्रवर्तक, क्योंकि हम जैन संप्रदाय में खूब ढंग से पढ़ते हैं तो ये आपका सही बन गया होगा प्रवर्तक, है ना। दूसरा देखो, जो पेट के बल चलता है उदग, देखो कैसे, उदर सुना है ना, उदर, उदर पर्याय किसका है? पेट का है। तो गा मैंने बताया होगा, जिनने पर्यायवाची पढ़े हैं मुझसे, उनको मैंने बताया होगा कि गा शब्द जब भी अंत में आएगा वहां पे अर्थ निकलता है चलने वाला, गमन करने वाला। ठीक है, जैसे मैंने बताया कि जैसे आप लिख सकते हैं क्या, जैसे लिख दिया आपका आसुग लिखा, अब इसका पर्याय बताओ, आशुग लिखा, इसका पर्यायवाची बताओ। आपने तो पढ़ा है, मुझे ऐसा याद आ रहा है। आशुग, एक और लिख दें, उदग लिखा है, उरग लिख दें, उरग बता दो कौन है?
छाती के बल चलने वाला। तो सर
सर्प, सांप को कहते हैं। तो जो छाती के बल चले, देखो देखो गा मतलब बन गया ना गमन करने वाला, जैसे खग, खग बताते हैं, खा मतलब होता है आकाश, ग मतलब गमन करने वाला। ऐसे ही आंसू, आंसू मतलब क्या होता है? आशु, तेज या शीघ्र, और गा मतलब गमन करने वाला, तो बन गया तीर का, बाण का, किसी का भी कह सकते हैं। आशु को कहते हैं तीर को या बाण को, जो तेजी से गमन करता है, ठीक है, आंसू को बन जाता है, ठीक है। ऐसे नहीं कहते आंसू लेखन कहते हैं जो जल्दी जल्दी लिखता है, आशु लिपि कहते हैं, आशु लेखन, आशु कवि कहते हैं, है ना, इन सबको कहते हैं। चलेगा, तो उधर याद रखेंगे, इसके साथ ही दो तीन अपन और दिमाग में रखे रहेंगे। चांदनी रात के लिए एक शब्द बन गया था,
गलत कर दिया, हमने सीट लिख दी है।
अच्छा शर्वरी, ठीक है, इसके लिए क्या है? शर्वरी। अगला देखो, अगला शब्द है पहाड़ का ऊपरी भाग क्या कहलाता है? अभी शायद ये किसी रिसेंटली एग्जाम में पूछा गया है, शायद यूपी टेट या सी टेट के एग्जाम में अभी पिछले एक दो महीने के अंदर ही पूछा गया, ज्यादा नहीं, जनवरी में शायद एग्जाम हुआ था या फरवरी में, ये यूपी टेट में हुआ था। अधि
ग्रीस रंग, ग्रीस रंग लिख दिए।
अच्छा आदित्य का, ठीक है। अच्छा ये बढ़िया लगा था मुझे, इसलिए मैं दिया। सफेद हाथी बांधने का मुहावरे का अर्थ क्या है? मतलब सिंपल सी बात है, सो के चक्कर में आदमी फ्री फोकट में मारा जा रहा है, सीधी सी आज के हिसाब का ये प्रश्न है, है ना। तो सोबाजी के चक्कर में आपने सफेद हाथी लेके बांध लिया, जगह और घेरे हैं, फालतू का खिला पिला और रहे हैं भाई साहब को, काम में कुछ नहीं आ रहा है, ठीक है। ये अलावकारी कार्य है, कोई फायदा नहीं है दिखाने के चक्कर में। वक्रोक्ति अलंकार, अच्छी परिभाषा लिखी होगी आप लोगों ने। संधि भी पूछता है हमसे, वक्रोक्ति की संधि भी पूछेगा, तो कौन सी संधि का नाम बताएंगे?
ये हो जाएगी गुण संधि।
गुण है, ओ की मात्रा रही, गुण संधि है। तो आपने लिख दिया वक्र प्लस उक्ति। हम वक्र का अर्थ जानते हैं, वक्र का अर्थ क्या? टेढ़ा। उक्ति का मतलब वाक्य कथन, मतलब जो सीधे नहीं बोले, तुम तो बन गए, ऐसे बोल देते ना, पढ़ गए तुम तो ठीक है।
कलेक्टर
और बाद में जब आप लोग पद पा लिया तो भी कहेंगे, तो क्या कहते हैं, शब्द वही रहेंगे कि हमने तो पहले ही कहा था, पढ़ गए वो तो, अब क्या बस नौकरी मिलनी थी उसको, पद मिलना था। तो ये सब होता है कि हमने जो कहा है वो वाक्य जो मैंने कहा है उसका अर्थ वह होता भी हो और आप जो समझ रहे हैं उसका अर्थ वो भी हो, तो एक ही बात रहेगी, कहने का तरीका एक ही रहेगा, लेकिन समझने वाला क्या समझ रहा है ये डिपेंड करता है। तो देखो कि इसका अर्थ क्या होता है, टेढ़ा वाक्य, टेढ़ा कथन, उक्ति, जो भी कहना चाहें, कहा कुछ जाए और उसका अर्थ दूसरा कल्पित कर लिया जाए।
हमने जो कहा है उसका अर्थ वह भी होता होगा, ऐसी बात नहीं है कि मैंने जो कहा उसका अर्थ वो नहीं निकलेगा, लेकिन आपने डिपेंड, आपने कुछ और सोच लिया, हमारे दिमाग में जो चलता है, देखो व्यक्ति कहता किसी अपने हिसाब से, हम समझते हैं उसे अपने हिसाब से हैं, क्योंकि हमारे दिमाग में उस समय क्या चल रहा होता है हम उसी के हिसाब से सोच पाते हैं।
लगा अपने ऊपर डिपेंड।
तो हम ये बात याद रखेंगे, हमने यहाँ पे जो बात समझी है वो हमने स्वयं के हिसाब से समझी, अपने हिसाब से समझी, लेकिन अर्थ दोनों का वही होता, ठीक है। तो अब जैसे उसको ये लिखा अपन ने उसे रोको मत जाने दो, अब इसमें कॉमा वोमा कुछ नहीं लगा, तो आपको लग रहा है कि ये जाने के लिए कह रहे हैं तो चले जाओ, और बेशक वो यही कह रहा है, क्या कह रहा है, इसको अपन जैसा हटा दें, वो ये कह रहा है उसे रोको मत, लेकिन अपन कह रहे हैं भाई साहब ये कह रहे हैं <laughs> हम ये तो, हम तो ये समझ रहे हैं ना।
रोक लो।
तो हम अपने हिसाब से बात को जब समझते हैं तो उस प्रकार से वहां पे अलंकार बन जाता है। वक्रोक्ति, वक्रोक्ति का एक आध उदाहरण और याद आ रहा हो तो बता दो।
वो घनश्याम तुम तो बरसों के
हाँ ये भी बढ़िया है, ठीक है। और बताओ इतिहास से संबंधित एक और है, मतलब दो तीन उदाहरण आपको याद होने चाहिए। अरे
ये
एक कबूतर देख हाथ पूछा कहाँ है पर, है ना, हाँ उसने पूछा कैसा पर लोड़ गया सफर, ठीक है।
हाँ अपर है सपर है जहांगीर जहांगीर
तो कम से कम तीन से चार, तीन चार पांच उदाहरण अपने को याद हम लोग करेंगे, ठीक है। अब इसमें अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, उपमा अलंकार के अंग, ये आपने कल लिखे थे, ये तो सारे सही निकल गए होंगे ना आज तो, है ना। अब हमें ये बताना है कि अब यहाँ पे हम ऐसा आंसर भी कर सकते हैं कि इस तरह से लिखा कि उपमा अलंकार के चार भेद होते हैं और चारों भेद के अपन इस तरह से इनके नाम लिख दिए, ठीक है। अब देखो उपमेय हम जानते हैं क्या होता है। जैसे आपको यहां से दो बातें याद रखना है कि हमें विशेषण विशेष्य भी याद रखना है, पूछ सकता है कि विशेषण विशेष्य क्या होता है, और हमें उपमेय और उपमान भी याद रखना है ये क्या होते हैं। तो विशेषण तो जानते हैं, जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बतलाते हैं उन्हें क्या कह देते हैं, विशेषण कह देते हैं, ठीक है। विशेष से क्या है, जिसकी बताई जाए वो विशेष बन गया। और सरल करें तो विशेष मतलब संज्ञा या सर्वनाम, विशेष मतलब क्या हो गया, संज्ञा या सर्वनाम, क्योंकि विशेषता किसकी बताई जाएगी, संज्ञा या सर्वनाम की बताई जाएगी। तो विशेष का मतलब संज्ञा या सर्वनाम। अब क्या हो सकता है, अच्छा बुरा समय जो भी बताएगा वो क्या है, विशेषण बन गया, ठीक है। अब उपमेय जिसकी तुलना की जाए, मतलब जो सामने चीज हमको दिख रही होगी, जिसकी तुलना की जाए उपमेय। अब जैसे समझना कि आपने बताया कि <clears throat> चलो अब जैसे कुछ ना कुछ हर व्यक्ति के जीवन में एक अपन पहले सोच लेते ना कि हम इसकी तरह बनना चाहते हैं, तो हम किसके हिसाब से या किसके जैसा बनना चाहते हैं, तो हम मानते हैं ना पहले कि हम इसके जैसा बनना चाहते हैं। तो ये हमारे लिए जिसको हम लेकर के चल रहे हैं, आइडियल जिसको मान रहे हैं, वो होता है उपमान, जिससे तुलना की जाएगी कि उसके जैसा हम बनेंगे, तो उसको कहते हैं उपमान। याद रखना उपमान हमेशा बड़ा होता है, उपमान हमेशा बड़ा होता है, जिससे हम क्या करेंगे, उसका कंपेयर या तुलना कर रहे होते हैं, ठीक है। अब जिससे, जिसका कंपेयर या जिसकी तुलना की जाएगी वो कौन होगा, उपमेय होगा, सीधी सीधी बात है। तो ये लेकिन हो सकता है कि अपने बीच में ना हो, अप्रस्तुत हो।
अब जैसे मानो कि कोई भी बात कह सकते हैं कि साहब आप शक्तिशाली बनना चाहते हैं उन महाराजा की तरह, इतिहास में आप किसी को अपना आदर्श मानते हैं तो वो अब तो बीच में नहीं है, वो क्या है, अप्रस्तुत है। तो हम ये भी बात लिख सकते हैं कौन सी चीज वहां पे है या नहीं है, तो इससे बात अपनी और क्लियर हो जाएगी। ठीक है, अगला देखो, वाचक शब्द हम जानते ही हैं, सासी से आते हैं इसमें। ठीक है, सरस है क्यों नहीं आएगा, ज्यों है, ये शब्द आ जाते हैं। ठीक है, सरस आ जाएगा, जैसे आ जाएगा, ये सभी वाचक शब्द आते हैं। हमने एक दो भी लिख दिया तो भी अपना काम बन जाएगा। समान धर्म क्या होते हैं? समान धर्म जो इन दोनों में समानता बताएगा तभी तो तुलना कर पाएंगे। अच्छा, अब जैसे मान लो कि दोनों भाइयों में तुलना कब हो सकती है, जरा बताओ। दो भाइयों में तुलना तब हो सकती है जब इनकी कदकाठी, चेहरा, बनावट, शारीरिक बनावट एक जैसी हो। मानो नहीं भी है, एक तरीका तो ये हो गया कि इनकी ये शारीरिक मतलब इनकी फिजिकली स्ट्रक्चर दोनों का एक जैसा है, तो ये समानता है ना, इसको कहते हैं समान धर्म। दूसरी बात समझना, दोनों की फिजिकली तुलना करें तो एक जैसे नहीं है, लेकिन लक्षण दोनों के एक जैसे। मानो या तो दोनों भारी सीधे या दोनों बहुत लड़ाकू है, किसी को देख के उल्टी सीधी बातें करने लगते हैं, तो अपन बताएंगे जी उसी का भाई है, क्या बात है, तो देख के बता देते ना। तो ये इनके बीच का एक कॉमन क्या हो गया, फैक्टर हो गया, कॉमन, हाँ समानता हो गई, तो ये कहलाता है समान धर्म। दूसरी बात देखो, उत्प्रेक्षा अलंकार के दो उदाहरण। अब आपने क्या क्या लिखे हैं जरा ये और बता दो, दोनों लिख दिए होंगे ना, उदाहरण लिखने में तो दिक्कत नहीं आएगी हमको किसी प्रकार की। तो देखो, सिर कट गया उसका वही मानो अरुण रंग का घड़ा हो। ये आपको नए इसलिए लिख रहे हैं कि आपको जो हमें याद है वो तो है ही है, कुछ हम अच्छे दो चार और याद हो जाएंगे तो और बढ़िया। देखो इसको समझते हैं, सिर कट गया उसका वही मानो, कौन सा अलंकार है? जनु जानो मनु मानो कबहू जनहु मनहु, उत्प्रेक्षा, ये उसके वाचक शब्द है ना उत्प्रेक्षा के। तो, तो अब देखो क्या कह रहा है, किसी का सिर कट गया किसी जगह पे, सिर कट गया उसका वही अरुण, अरुण किसका पर्याय है? लाल रंग का है ना, सूर्योदय के पहले का समय अपन कहते हैं अरुणिमा। तो ऐसा लग रहा है कि साहब अरुण मतलब लाल रंग का कोई घड़ा रखा है, तो ये तो कह रहा है मानो लाल रंग का कोई घड़ा रखा है, ऐसा उसका कटा हुआ सिर उसको लग रहा था। तो ये हमसे पूछेगा कि ये उदाहरण लिख के भी दे देगा ना, तो भी बता देंगे इसमें कौन सा अलंकार है। कैसे? जनु जानो मनु मानो जनहु मनहु कबहु, ये वाचक शब्द जब आते हैं तो हमारे पास अलंकार उदाहरण बनता है उत्प्रेक्षा। दूसरा लिखा है नेत्र मानो कमल है, ये तो आप बताएं नेत्र कमल नयन, नेत्र मानो कमल है। अब बीजेपी मत समझना बस, ठीक है। ये अगला है मुख बाल कवि सम लाल होकर ज्वाला सी बोधित हुआ, ठीक है, कि किसी का आंखें किसी गुस्से में चेहरा या आंखें कैसी हो जाती हैं, जैसे कि एकदम सूर्य जैसा एकदम लाल तेज, नहीं कहते चेहरा लाल क्यों है। तो बस आपको तो दो लिखना है, तीन तो इसलिए लिखें कि हमें एक दो उदाहरण और एक्स्ट्रा याद हो जाएंगे। आप लोगों ने कौन कौन से लिखे थे?
क्रोध से गंगा उनका लगा मानो हवा के जोर से सोता हुआ सागर।
हाँ सागर जगह, चलो बहुत बढ़िया, पूरा महाभारत चल रहा है। <laughs> अगला देखो, अगला प्रश्न क्या कह रहा है, प्रविशेषण बताइएगा। तो प्रविशेषण बहुत सिंपल है, कल आपने विशेषण के प्रकार बताए थे और आज बात कर रहे हैं हम लोग प्रविशेषण के बारे में। तो बताओ क्या है प्रविशेषण?
वे सब जो विशेषण की विशेषता बतलाए।
उन्हें प्रविशेषण कहते हैं। तो देखो वे शब्द जो विशेषण की विशेषता बताते हैं, बताते हैं उन्हें क्या कहते हैं? प्रविशेषण कहते हैं। ठीक है, अब इनमें से हमें कौन सा प्रविशेषण लग रहा है?
अत्यधिक
तो हम ये भी लिख देंगे कि मिल्खा सिंह कौन है, ये आपके विशेष है, मान लो थोड़ी देर के लिए, मान क्या लो वो तो रहेंगे, ये विशेष है। और विशेषण क्या है?
तेज
विशेषण है आपका तेज, क्योंकि यही तो विशेषता बता रहे हैं। और इस तेज की विशेषता कौन बताएगा? अत्यधिक। अरे यहाँ पे तेज ही लिख दिया, ये आपका विशेषण बन गया,
विशेषण।
ये विशेषण बन गया, और ये अपना बन गया प्रविशेषण, ये बन गया अपना प्रविशेषण। यानी कि वे शब्द जो विशेषण की विशेषता बताते हैं उन्हें क्या कहते हैं? प्रविशेषण कहते हैं। एक और उदाहरण बहुत अच्छा लगता है मुझे इसमें प्रविशेषण में, इसमें बताओ,
बड़े।
इसमें बताओ कि मूर्ख कौन है?
मूर्ख तो विशेषण है।
वो विशेषण है।
<laughs> अरे मूर्ख कौन है?
मैं।
मैं
<laughs> मैं।
नहीं
<laughs> चलिएगा, ये आपको पता है ये संज्ञा सर्वनाम में शामिल हो जाएगा, सर्वनाम में आएगा, ये हमारे लिए क्या बन गया? विशेष है। ठीक है, और ये कौन है?
प्रविशेषण।
प्रविशेषण।
प्रविशेषण, ये है प्रविशेषण। ठीक है, और ये है अपना विशेषण। ठीक है, आसानी से पहचान लेंगे, कोई कठिन नहीं है। अगली बात देखिएगा, वाच्य के प्रकार बताना है अपने को। तो हम जानते हैं वाच्य के प्रकार तीन होते हैं, कर्तृवाच्य और आपका गलत लिखा है
कर्तवाचक
कर्मवाच भाववाच।
कर्तृवाच्य, और दूसरा है अपना कर्मवाच्य, और अगला है भाववाच्य। अब इसको हम जैसे क्या लिखना चाहें कि कर्ता कौमा कर्म या भाव में से उस वाक्य में किसकी प्रधानता बताई गई है, हमें कैसे पता चलेगा? वाक्य कर्ता प्रधान है, वाक्य कर्म प्रधान है, या वाक्य भाव प्रधान है? हमें पता तब चलेगा जब बात को हम किसके आधार पर समझेंगे, वाच्य के आधार पर, तब समझ में आता है। इंग्लिश में हम लोग पढ़ते हैं वॉइस, पैसिव वॉइस वगैरह पढ़ते हैं ना, वही चीज है एक्टिव वॉइस। हाँ, तो अब हम बताएंगे कि वो यानी कि वाच्य तीन प्रकार के होते हैं, बात को किस तरह कही जाए, कर्तृवाच्य के भाव में कही जाए, कर्मवाच्य में कही जाए, भाववाच्य में कही जाए, और ये सामान्यतः तीन प्रकार के होते हैं। इतनी सी बात हमको इसमें याद रखनी थी। अब देखिएगा जरा कि हमारे पास कितने प्रश्न बन पाए हैं, कितने नहीं बन पाए। ठीक है, दो गलत हुए हैं।
दो नहीं, दो गलत हो गए।
चलिए।
मैंने वाच्य नहीं लिखा।